पांच जनवरी 1986 को डेन्मार्क मेज़न में दीपिका पादुकोन इंटरस्ट्री के इस वक्त सबसे महंगी अभी नेतरे थी बता दें कि दीपिका पादुकोन ने ओम शांति ओम फिल्म से डेब्यू किया और ऐसी नजवाने किती सारे सूपर हिर्स फिल्मों में काम किया जिसमें पदमावत बाजराव मस्तानी पठान जैसे फिल्में शामिल है बता दें कि दीपिका पादुकोन अपनी करियर के शुरुआती से ही जनता के दिलों पर राज किया करती थी ऐसे में उनके निधन की खबरों ने हर किसी को हैरान करके रख दिया है बता दें कि आज सुबा साड़े दव सुबाजे दीपिका पादुकोन का निधन हुआ ऐसी खबरे निकल कर सामने आ रही है कहा जा रहा है कि दिपका पादूकुन काफ़ी समय से नशेडी चीजों का सेवन कर रही थी जिसकी वजर से हुई पर गहरा प्रभाव पड़ा था भताया जा रहा है कि देराद दिपका पादूकून को सांस लेने में दिक्कत हुई जसकी匯ज़ से उने मुंबर के ब्रीच केंडी हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया और वहीं पर दिपिका पादुकोन ने अपनी आखरी सांसे ली हैं दोस्तों अगर आप भी दिपिका पादुकोन के फैन हैं तो इस रदब हाउपून इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें हाला कि एक तो दिपिका पादुकोन के नेधन की खबर लगतार वाइरल हो रही है तो वहीं दूसरी तरफ उनके परिवार या ओपिर किसी भी बड़े सेलिवरेटी ने कोई पुस्टी नहीं की है जिसके तोर पर यह माना जा रहा है कि दिपिका पादुकॉन की निथन की खबर महद अफ़ाहों के तोर पर ही फैल आई जा रही है दोस्तों अगर आप भी दिपिका पादुकॉन के फैन है तो उसरे उनके अच्छे सिहत के कामना करते हैं कॉमेंट बिस तरीकी किसी भी जानकारी को देखा या सुना है तो उस पर विश्वास बिलकुल भी ना करें इस वीडियो के माध्यम से जो कुछ भी इंफोमेशन में आपको दी है वह में सोसल मीडिया के माध्यम से प्राप्ठ हुइ है इस बात में कितनी सच्छाई है इसका पूश् जाना हमारे चानल का उद्दे से है आपका कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद